हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग Jac board Class 11th का इतिहास का टॉप 10 सवाल को देखेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम के लिए। सभी सवाल जो है सिलेक्टेड है, अच्छे लेवल के हैं और एग्जाम में पूछे जाने योग्य है। तो यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, घंटी के बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आपके मोबाइल पर जाता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या है हमारा सबसे पहला सवाल। सबसे पहले सवाल को कह रहा है विकासवाद के सिद्धांत की रचना किसने किया था? चार्ल्स डार्विन ने। विकासवाद के सिद्धांत की रचना किसने किया था? चार्ल्स डार्विन ने। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको आप लोग अच्छे से याद कर लेना। अब देखो यहाँ पे ट्रिक हम लगाते हैं, ठीक है, वहाँ पर आप लोगों को तो ऑप्शन मिलेगा, ऑप्शन से आप लोगों को आंसर को चिन्हित करना होगा। तो देखिए विकास, अगर आपको विकास पाना है, अगर आपको विकास की ओर बढ़ना है, अगर आपको विकास की ओर अग्रसर होना है तो आपको चांस तो लेना होगा, चांस तो लेना होगा। तो चांस लोगे तभी तो विकास होगा। तो चांस से क्या हो जाएगा? चार्ल्स, चार्ल्स डार्विन, ठीक है। नेक्स्ट देखो होमो हैबिल, क्वेश्चन है आपका होमो हैबिल के जीवाश्म कहाँ मिले हैं? आंसर है आपका ओमो एवं ओल्डुवाड में, ठीक है, ओमो एवं ओल्डुवाड में। याद रखिएगा ये भी सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो ये सवाल भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, सिलेक्टेड है और अच्छा लेवल का सवाल है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। अब वहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन मिलेगा और ऑप्शन से आप लोग किस प्रकार से इसको अलग कर पाओगे। यहाँ पे है होमो, यहाँ पर है ओमो, कुछ कुछ मिलता जुलता, देखो होमो ओमो होमो ओमो, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट पे आते हैं। अगला सवाल है हमारा, अग्नि का उपयोग मानव ने कितने वर्ष पहले आरंभ कर दिया था? तो 14 लाख वर्ष पहले अग्नि का आरंभ मानव ने 14 लाख वर्ष पहले आरंभ कर दिया था, ठीक है भाई, कितने वर्ष पहले? 14 लाख वर्ष पहले। अब यहाँ पर हम ट्रिक क्या लगाने वाले हैं, आपको ट्रिक लगाना, आग क्या होता है, खतरनाक होता है। आग का एक लॉजिक होता है कि वो जब जलेगा तो सब कुछ जलाकर राख कर देगा। तो आपको एक ध्यान में रखना है कि जब भी कहीं आग लगेगा ना तो वो 14 सामानों को जलाकर राख कर देगा, ये उसका लॉजिक है। जब कहीं भी आग लगेगा, किसी घर में लगे, किसी फैक्ट्री में लगे, तो कम से कम वो 14 को जलाएगा ही जलाएगा, अधिक से अधिक बहुत सारे को जला सकता है। तो ये आपको एक माइंड को थोड़ा सा सिग्नल दे देना है, ठीक है। तो 14 से आपको ये याद हो जाएगा कि 14 लाख वर्ष पहले, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, अल्टामीरा होगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे टो होगा, सही कर लीजिएगा, ओ लो टो में आकर टा, अल्टामीरा, ठीक है, ये सही स्पेलिंग है, वहाँ पे तो नहीं होगा, टो होगा, ठीक है। अल्टामीरा गुफा चित्र किस देश में मिला है? तो ये मिला है आपका कहाँ, स्पेन में मिला है। कहाँ पे मिला है? स्पेन में मिला है। और ये भी सवाल जो है आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके पहले प्रीवियस ईयर में भी ये सवाल आपसे पूछा जा चुका है।
अब देखो जैसे हमने आपको बोला कि तुम अब जो है ना एक चित्र बनाओ, क्या चीज़ का चित्र बनाओ, एक गुफा का चित्र बनाओ। तो आप क्या बोलोगे, ठीक है सर चित्र बनाते हैं पर पेन नहीं है मेरे पास, पेन दोगे तभी ना, पेन नहीं है। तो आपको चित्र बनाने की किसकी आवश्यकता पड़ेगी, एक पेन की ज़रूरत पड़ेगी। किसकी ज़रूरत पड़ेगी, पेन की। किसकी ज़रूरत पड़ेगी, पेन की। पेन से आप स्पेन याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, सिलाई वाली सुई का आविष्कार कब हुआ था? इक्कीस हज़ार वर्ष पहले। सिलाई, सिलाई वाले जो सुई होता है ना, उसका जो आविष्कार हुआ था वो इक्कीस हज़ार वर्ष पहले हो चुका था। ये भी सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर में पूछा जा चुका है, तो इसको आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल है हमारा, नवपाषाण काल का आरंभ कब हुआ था? तो नवपाषाण काल का आरंभ हुआ था सात हज़ार ईसा पूर्व। कब हुआ था? सात हज़ार ईसा पूर्व नवपाषाण काल का आरंभ हो गया था। ये भी सवाल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आपका पूछा जा चुका है। अगला सवाल देखिए क्या है, कौन औजार बना सकते थे? तो हेमिनिड। हेमिनिड से क्या होता है, ह्यूमन, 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 मानव। हम लोग बंदर थोड़ी ना बनाएंगे औजार, हम ही लोग ना बनाएंगे, तो ह्यूमन से हेमिनिड आप याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट देखो क्या है, साक्ष्यों से ज्ञात होता है कि होमी होमिनिड्स जो है उद्भव कब हुआ, कहाँ हुआ था, ये बताना है, ठीक है। तो ये हुआ था एशिया और अफ्रीका में। कहाँ पे हुआ था? एशिया और अफ्रीका में। साक्ष्यों से क्या ज्ञात होता है, यानी सबूतों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि जो होमिनिड्स थे उसका उद्भव कहाँ हुआ था, तो एशिया में हुआ था और अफ्रीका में हुआ था, याद रखना। नेक्स्ट है, जैव उद्विकास के सिद्धांत का जनक किसे माना जाता है? तो जैव उद्विकास के सिद्धांत का जनक माना जाता है लैमार्क को। किसको माना जाता है? लैमार्क को माना जाता है, ठीक है, याद रखना इसको। नेक्स्ट है, मानव ने आग पर पकाकर मिट्टी के बर्तन बनाना कब आरंभ कर दिया था? मानव ने आग पे पकाकर, यानी मिट्टी के बर्तन पहले बनते थे लेकिन उसको आग पर पकाया नहीं जाता था, लेकिन आग पर पकाकर मिट्टी के बर्तन को बनाना उन्होंने कब आरंभ किया था? तो नवपाषाण काल में। कब किया था? नवपाषाण काल में। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये टॉप ट्वेंट, टॉप टेन सवाल जो है काफ़ी अच्छा लगा होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.